एक मचवारे ने अपना जाल उठाया और नदी की ओर चल पड़ा। नदी पहुचकर उसने देखा कि अभी दिन पुरी तरह से नहीं निकला है तो वो नदी के किनारे टहलने लगा। टहलते टहलते आचानक उसके पैरों से कोई सक्त सी चीज टकड़ाई। उसने जुक कर वो चीज उठाई तो पाया की छोटे-छोटे पत्थरों से भरी हुई एक छोटी सी थैली है। दिन निकलने में अभी कुछ देर था इसलिए मचवारे ने जाल एक तरफ रख दिया और समय गुजारने के लिए उन छोटे-छोटे पत्थरों से खेलने लगा। फिर वो एक के बाद एक उन पत्थरों को नदी में फेकने लगा ऐसा करते-करते आखिर में अब मचवारे के हाथ में अंतिम पत्थर बचा था। इसे भी वो फेकने जा रहा था लेकिन तभी सूरज निकलाया। सूरज की रोशनी में उसने देखा कि उसके हाथों में पत्थर नहीं बलकि एक बहु मुल्ले हीरा था। मचवारे को अपनी नादानी पर बहुत अफसोस हुआ कि वो एक बेश कीमती हीरों का थैला यूँ ही फेकता रहा। लेकिन अपश्टाय होत क्या जब छिडिया चुक गई खेत। हमारे साथ भी अकसर ऐसा ही होता है। हम भी हीरे जैसी कीमती चीजों को अपनी आग्यानता के कारण नश्ट करते रहते हैं। अथवा उनका सद्यूपियोग नहीं करते हैं। ऐसी बहुत सी चीज़े और कार्ज होते हैं। समय भी उनमें से एक है। शुरू में हम उसके की कीमत नहीं समझते हैं और जिस दिन कीमत समझ में आती है तब तक बहुत देर हो चुक्वी होती है दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा धन्यवाद दोस्तों